नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों एक बार फिर से मैं आप सभी के लिए न्यू रिक्वायरमेंट की जानकारी लेकर आ गया हूं। हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, बिहार में चाहिए नौकरी यानी कि जॉब, तो जल्द करें आवेदन। दोस्तों आवेदन करने के लिए योग्यताएं क्या रखी गई है, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं डीसीए यानी कि डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन, और साथ ही साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे प्लस लिखा गया है, यानी कि कंप्यूटर का जो छः माह का कोर्स होता है डीसीए, उसके अलावा और भी कुछ योग्यताएं रखी गई है जिसकी जानकारी आपको वीडियो के अंत तक मिल जाएगी। वही दोस्तों अगर हम लोग वेतन की बात करें तो बारह के से लेकर इकतीस के तक, यानी कि बारह हज़ार रुपये से लेकर इकतीस हज़ार रुपये तक आपको वेतन मिल सकता है। वही दोस्तों आवेदन की अंतिम तिथि क्या है, आवेदन आप लोग कैसे करेंगे, आयु सीमा क्या रखी गई है, इसकी सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग वीडियो के मेन टॉपिक पर आते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर विजिट किए हैं तो भी आप Helping Gourav यूट्यूब चैनल को SCRIBE कर ले और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। और साथ ही दोस्तों अगर आप इसी तरह की जॉब रिक्वायरमेंट की जानकारी सबसे पहले पाना चाहते हैं तो भी आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डाल दिया हूँ। और साथ ही दोस्तों अगर आप अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए हैं तो जल्द से जल्द आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, मैं आपके सामने एक पेपर का कटिंग लेकर आ गया हूं। यहां पे आप देख सकते हैं जॉब अलर्ट लिखा गया है। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं बिहार स्टेट कोऑपरेटिव बैंक में भरे जाएंगे असिस्टेंट के 200 पद। आप देख सकते हैं टोटल पद 200 है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है बिहार स्टेट कोऑपरेटिव बैंक ने असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ के 200 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। उसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो देख सकते हैं योग्यता यहाँ पे मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से जो है किसी भी विषय में अगर आप स्नातक किए हैं, यानी कि ग्रेजुएशन आपका अगर कंप्लीट है या फिर इसके समकक्ष अगर कोई योग्यता है तो आप आवेदन कर सकते हैं। और साथ ही दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे उम्मीदवार के पास कंप्यूटर एप्लीकेशन डीसीए जो कि छः माह का एक कोर्स होता है, बेसिक डिप्लोमा होना जरूरी है। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं आयु सीमा जो है 21 वर्ष से लेकर 33 वर्ष होनी चाहिए। वेतन की अगर हम लोग बात करें तो ग्यारह हज़ार सात सौ पैंसठ रुपये से लेकर इकतीस हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये प्रति माह आपको मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे बढ़े तो देख सकते हैं चयन प्रक्रिया जो होने वाली है वो लिखित परीक्षा के आधार पर होने वाली है। आवेदन कैसे करेंगे तो योग और इच्छुक उम्मीदवार जो है 26 मार्च 2021 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे लिंक दे दिया गया है। इस लिंक को आप जो है विजिट करके जो है आवेदन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दोस्तों उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई हो। वीडियो अगर पसंद आई हो तो अभी के अभी इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग को इस रिक्वायरमेंट से संबंधित जानकारी मिल सके। दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो अभी आप इस चैनल को SCBRIBE कर लीजिएगा, बगल के बेल आइकन को दबाना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।